Hello everyone, welcome to the Wealth Miners. आज हम करेंगे Nippon India Nifty 50 index fund का एक Detailed Analysis. साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि इस फंड ने किस प्रकार के PERFORMANCE दिए हैं और ओवर the year इस फंड ने अपने इन्वेस्टर को किस प्रकार के रिटर्न दिए हैं और इस फंड के पोर्टफोलियो में कौन कौन से स्टॉक्स आते हैं और स्टॉक्स कौन से वैरायटी ऑफ डिफरेंट सेक्टर से आते हैं। और वीडियो के लास्ट में हम ये भी एनालाइज करेंगे क्या ये फंड अपने कैटेगरी का बेस्ट फंड है या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमको ये समझना पड़ेगा कि आखिर Nippon India Nifty 50 index fund होता क्या है दोस्तों। इसको समझने के लिए हम इसके नाम को ब्रेक डाउन करेंगे। जैसे निप्पॉन इंडिया का ये मतलब हो गया कि वो म्यूचुअल फंड हाउस जो कि हमको म्यूचुअल फंड प्रोवाइड कर रहा है। इसके बाद हमको NIFTY50 और INDEX Fund का मतलब समझना पड़ेगा। इन दोनों टर्म को समझने के बाद हमें इस म्यूचुअल फंड के बारे में फिफ्टी परसेंट जानकारी मिल जाएगी। तो NIFTY50 एक INDEX Fund है जो कि एनएसई द्वारा बनाया गया है। इसमें टोटल पचास स्टॉक्स आते हैं और ये जो पचास स्टॉक्स है वो तेरह डिफरेंट सेक्टर से आते हैं। और जो पचास स्टॉक्स होते हैं NIFTY50 में वो एनएसई के सिक्सटी टू परसेंट मार्केट वैल्यू को शो करते हैं। इसका मतलब ये हो गया कि ये जो पचास स्टॉक्स हैं वो इंडियन स्टॉक मार्केट 62% के वैल्यू को शो करते हैं और इनके अलावा जितने भी स्टॉक्स हैं इन पचास स्टॉक्स को छोड़ के उन सब स्टॉक्स की वैल्यू टोटल मिला के थर्टी एट परसेंट है। और इस NIFTY50 इंडेक्स के ऊपर ऑप्शन एंड फ्यूचर ट्रेडिंग भी होती है। इसके अलावा इंडेक्स और ईटीएफ भी अवेलेबल है जो कि हमको मदद करते हैं इस Nifty 50 index fund के ऊपर इन्वेस्ट करने के लिए। निप्पॉन इंडिया NIFTY 50 भी एक INDEX Fund है जो कि हमको NIFTY50 के इंडेक्स के ऊपर इन्वेस्ट करने में हेल्प करता है। तो हमने ये समझ लिया कि NIFTY50 क्या होता है। तो चलिए अब ये समझ लेते हैं कि आखिर INDEX Fund क्या होता है। जैसे कि आप जानते हैं बहुत सारे इंडेक्स होते हैं जैसे कि Nifty 50, Sensex, bank Nifty, Nifty next 50 और निफ्टी IT. तो जब कोई म्यूचुअल फंड हाउस इन इंडेक्स के ऊपर इन्वेस्ट करता है तो उस म्यूचुअल फंड को हम INDEX Fund बोलते हैं। तो INDEX Fund के फंड मैनेजर को कोई स्टॉक नहीं पिक करना होता, उसे सिंपली इंडेक्स को कॉपी करना होता है और उन्हीं स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना होता है जो कि इस इंडेक्स का पार्ट है। तो आगे हम अभी ये भी देखेंगे कि कौन-कौन से स्टॉक्स हैं जो कि इस इंडेक्स का पार्ट है। किसी भी INDEX Fund का जो रिटर्न है वो अपने इंडेक्स के बराबर ही होता है, उससे ज़्यादा वो रिटर्न नहीं देख सकता। तो अब आप समझ चुके होंगे कि Nippon India Nifty 50 index fund किस प्रकार के स्टॉक्स में इन्वेस्ट करता है और इस म्यूचुअल फंड की इन्वेस्टमेंट फिलोसॉफी क्या है। तो चलिए अब हम ये जान लेते हैं कि आप किस तरह से यूज़ कर सकते हैं NIFTY50 के INDEX Fund को अपने इन्वेस्टमेंट जर्नी के लिए। सबसे पहला यूज़ तो ये हो गया, जैसा कि आप जानते हैं कि NIFTY50 इंडियन मार्केट को रिप्रेजेंट करता है, तो अगर आप NIFTY50 में इन्वेस्ट करते हैं तो आप डायरेक्टली इंडिया में इन्वेस्ट कर रहे हैं। और दूसरा यूज़ ये हो सकता है NIFTY50 के इंडेक्स का, मान लीजिए जैसे कोविड के समय मार्केट बहुत ज़्यादा डाउन हो गया था सडनली और वहाँ से रिकवरी भी बहुत तेज आई थी, तो अगर आपको पता है कि आज मान लीजिए Nifty 50 five percent to ten percent down हो गया है, तो आपको लगता है कि यहाँ से मुझे इन्वेस्ट करना चाहिए और NIFTY50 में बहुत जल्दी फास्ट रिकवरी आने वाली है, तो आप इस INDEX Fund की मदद से इन्वेस्ट कर सकते हैं NIFTY50 के ऊपर और इस रिकवरी का भी फायदा उठा सकते हैं। तीसरा और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यूज केस है NIFTY 50 index fund का उन लोगों के लिए जो बार बार म्यूचुअल फंड और स्टॉक चेंज नहीं करना चाहते, मतलब बार बार आप म्यूचुअल फंड को बाय करके फिर सेल नहीं करना चाहते या फिर अपने लिए स्टॉक्स नहीं पिक करना चाहते, तो आप NIFTY 50 index fund के ऊपर इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि NIFTY50 ने over the year consistent return दिए हैं। अभी हम चेकआउट भी करेंगे किस प्रकार से NIFTY50 ने कंसिस्टेंट रिटर्न दिए हैं। तो NIFTY 50 index fund ऐसे लोगों के लिए है स्टॉक मार्केट में ज्यादा स्टॉक्स और म्यूचुअल फंड को रिसर्च नहीं करना चाहते, but at the same time उनको एक कंसिस्टेंट रिटर्न चाहिए, तो ऐसे लोग NIFTY 50 index fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब हम ये देख लेते हैं कि Nippon India Nifty 50 index में कौन-कौन से स्टॉक्स आते हैं। इसका मतलब ये हो गया कि ये स्टॉक NIFTY50 के इंडेक्स का भी पार्ट है।
आप देख सकते हैं कि हर स्टॉक के सामने एक परसेंटेज लिखा हुआ है। इस परसेंटेज का ये मतलब हुआ कि इस स्टॉक्स का इतना वेटेज है उस इंडेक्स में। दूसरे शब्दों में कहें तो मान लीजिए अगर ये MUTUAL FUND हाउस सौ रुपए की परचेसिंग करता है स्टॉक मार्केट से, तो उसमें से दस परसेंट हिस्सा होगा रिलायंस का, उसी तरह से आठ परसेंट हिस्सा होगा एच डी एफ सी बैंक का। तो ये मतलब हुआ वेटेज का। तो, तो चलिए अब हम लाइन से देख लेते हैं कौन कौन से स्टॉक्स है जो कि इस फंड का पार्ट है। तो सबसे पहला स्टॉक्स है रिलायंस इंडस्ट्रीज, फिर आता है H D F C bank, I C I C I bank, Infosys, H D F C, फिर आता है T C S, I T C, Kotak bank, H U L और लार्सन एंड टुब्रो। तो ये थे टॉप टेन स्टॉक जो कि NIFTY 50 के इंडेक्स का पार्ट है। इसके अलावा चालीस और स्टॉक्स हैं जो कि NIFTY 50 के इंडेक्स का पार्ट है। अगर आपको पूरे चालीस स्टॉक्स का नाम देखना है तो आपको वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर आपको NIFTY 50 इंडेक्स के पूरे स्टॉक्स का नाम मिल जाएगा सेक्टर वाइज। तो आपको मैं अब ये बता देता हूँ कि मैंने आपको ये टॉप टेन कंपनीज के नाम ही क्यों बताए। जो NIFTY 50 में जो टॉप टेन स्टॉक्स है उनका वेटेज ही सिक्सटी परसेंट होता है और बाकी के जो चालीस स्टॉक्स है उनका सबको मिलाने के बाद ही फोर्टी फाइव परसेंट का वेटेज होता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो बाकी के चालीस स्टॉक्स है उनका ज़्यादा से ज़्यादा one to one point five percent का वेटेज होगा और जो टॉप टेन स्टॉक्स है उनका फिफ्टी टू फिफ्टी सिक्स परसेंट का वेटेज है। तो जो भी NIFTY 50 का मूवमेंट होता है अप या डाउन, उसमें ज़्यादातर ये टॉप टेन स्टॉक ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो हमने यहाँ पे स्टॉक्स के नाम देख लिए, तो चलिए अब हम ये देख लेते हैं जो स्टॉक्स है कौन कौन से सेक्टर से आते हैं। तो यहाँ पे मैंने टॉप फाइव सेक्टर लिख लिए हैं जिससे कि NIFTY 50 में स्टॉक्स आते हैं। तो पहला सेक्टर है फाइनेंशियल, जिससे कि ग्यारह कंपनीज आती है, ऑटोमोबाइल से छः कंपनी आती है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से पाँच कंपनीज आती है, हेल्थ केयर सेक्टर से पाँच कंपनी आती है और एफ एम सी जी सेक्टर से पाँच कंपनी आती है। इसके अलावा आठ और सेक्टर है जो कि NIFTY 50 के इंडेक्स का पार्ट है, उनके नाम आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। तो किसी भी INDEX FUND को समझने के लिए हमको दो तीन टर्म्स को समझना पड़ेगा। उसी में जो पहला टर्म आता है वो है एक्सपेंस रेशियो। एक्सपेंस रेशियो का ये मतलब हो गया कि वो पर्टिकुलर MUTUAL FUND हाउस हमसे कितने पैसे लेगा इस MUTUAL FUND को मैनेज करने के लिए। तो हमें ऐसा INDEX FUND देखना चाहिए जिसका एक्सपेंस रेशियो कम से कम हो। उसके बाद जो सेकंड टर्म आता है वो ट्रैकिंग एरर। ट्रैकिंग एरर का ये मतलब हो जाता है तो INDEX FUND क्या करता है, किसी भी इंडेक्स को कॉपी करने का काम करता है। तो जो इंडेक्स को कॉपी करते समय कई बार क्या है, इंडेक्स और जो INDEX FUND के रिटर्न है उसमें जो डिफरेंस आ जाता है उसी को हम ट्रैकिंग एरर बोलते हैं। ट्रैकिंग एरर आने का दो तीन कारण है। उसमें से जो पहला कारण है तो क्या मार्केट में कंटिन्यूसली प्राइस चेंज होते रहता है, तो अलग अलग टाइम में हम अगर बाय करते हैं किसी स्टॉक्स को तो उस कारण से ट्रैकिंग एरर आ जाता है। और कई बार क्या होता है जो आपका INDEX FUND है उसका जो एयूएम है वो कम होता है, इस कारण से भी ट्रैकिंग एरर आ जाता है, क्योंकि MUTUAL FUND के पास इतने पैसे ही नहीं होते हैं कि अच्छे तरह से वो कॉपी कर सके। इसमें जो थर्ड टर्म आता है वो एयूएम। एयूएम का मतलब होता है एसेट अंडर मैनेजमेंट। इसका ये मतलब होता है कि इस पर्टिकुलर MUTUAL FUND हाउस में अभी तक कितने ज़्यादा पैसे लगाए जा चुके हैं, तो जितना ज़्यादा एयूएम होगा उतना ही ट्रैकिंग एरर कम होगा उस पर्टिकुलर INDEX FUND का। अगर मैं आपको ओवरऑल कंक्लूजन बताऊं तो INDEX FUND क्या करता है, किसी भी INDEX FUND को कॉपी करता है, तो जितने भी NIFTY 50 INDEX FUND है वो सेम ही काम कर रहे हैं। इसलिए हमको ऐसे NIFTY 50 INDEX FUND को देखना है जिसका एक्सपेंस रेशियो कम से कम हो और उसका ट्रैकिंग एरर भी कम से कम हो, एट द सेम टाइम उसका जो एयूएम है मतलब कि एसेट अंडर मैनेजमेंट है वो ज़्यादा से ज़्यादा हो। आप इन तीनों फैक्टर को कंपेयर कर लेते हैं तो आप किसी भी प्रकार के INDEX FUND को यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं, चाहे वो निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी हो, निफ्टी हंड्रेड हो, निफ्टी आई टी हो या निफ्टी बैंक हो। ये तीनों टर्म से ही हम डिफाइन कर सकते हैं कि पर्टिकुलर INDEX FUND का भी PERFORMANCE कैसा है। क्योंकि जो INDEX FUND के मैनेजर होते हैं वो एक्टिवली स्टॉक नहीं पिक करते, उनको सिंपली कॉपी करना होता है, इसलिए हम अपना खर्चा ज़्यादा क्यों करें, इसलिए हम बेटर से बेटर सेलेक्ट करते हैं। और हम यहाँ पे देखते हैं कि एक्सपेंस रेशियो और ट्रैकिंग एरर कम से कम हो और एयूएम ज़्यादा से ज़्यादा हो।
अगर हम Nippon India Nifty 50 index fund की एक्सपेंस की बात करें तो इसका एक्सपेंस हो जाता है पॉइंट टू जीरो परसेंट और इसका ट्रैकिंग एरर हो जाता है पॉइंट जीरो फोर परसेंट, तो टोटल एक्सपेंस पड़ जाता है पॉइंट टू फोर परसेंट का। और निप्पॉन का एयूएम है पाँच सौ करोड़ रुपए का। तो हमने एक्सपेंस रेशियो, ट्रैकिंग एरर और एयूएम के बारे में समझ लिया। अब इन तीनों की मदद से हम अपने लिए best Nifty 50 index fund select करेंगे। तो एज ऑफ now market में टोटल 18 MUTUAL FUND अवेलेबल है जो कि NIFTY50 के ऊपर INDEX FUND प्रोवाइड करते हैं। पर ये सब MUTUAL FUND का काम क्या है, सेम है, जो कि निफ्टी के इंडेक्स को कॉपी करना है। तो हमको ऐसे MUTUAL FUND को सेलेक्ट करना होगा जिसका एक्सपेंस रेशियो कम से कम हो और उसका ट्रैकिंग एरर भी कम से कम हो और साथ ही साथ उसका एयूएम ज़्यादा हो, ताकि हमको लिक्विडिटी मिल सके जब हम अपने MUTUAL FUND को बेचना चाहें। तो यहाँ पे मैं एक बार और रिपीट कर देता हूँ कि हमको किस तरह से INDEX FUND को सेलेक्ट करना है। एक्सपेंस रेशियो हमको कम से कम देखना है, ट्रैकिंग एरर भी हमको कम से कम देखना है और जो एयूएम है वो सबसे ज़्यादा होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने टोटल लिख लिया है एक्सपेंस रेशियो और ट्रैकिंग एरर का, क्योंकि यही बताता है कि पर्टिकुलर MUTUAL FUND हाउस में हमको कितना खर्चा आएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ओवरऑल जो हमको सबसे सस्ता INDEX FUND पड़ेगा वो है मोतीलाल ओसवाल का NIFTY 50 INDEX FUND, जिसका कि टोटल एक्सपेंस पड़ता है point one six percent, but इसका फंड साइज अभी छोटा है तो हम इसको रिजेक्ट करते हैं। इसके बाद हम ये देख लेते हैं कि इस INDEX FUND का एक्सपेंस रेशियो सबसे कम है। तो एक्सपेंस रेशियो सबसे ज़्यादा कम है नावी NIFTY 50 INDEX FUND का, जो कि पॉइंट जीरो सिक्स परसेंट है। और ट्रैकिंग एरर के मामले में एसबीआई और यूटीआई का जो INDEX FUND है दोनों का जो ट्रैकिंग एरर है वो पॉइंट जीरो थ्री और पॉइंट जीरो थ्री परसेंट है। तो ट्रैकिंग एरर के मामले में ये दोनों MUTUAL FUND अच्छे हैं। वहीं पे अगर एयूएम देखें तो सबसे ज़्यादा यूटीआई का है, उसके बाद एसबीआई का, और फिर आता है नावी NIFTY 50 INDEX FUND. तो हमको ये सेलेक्ट करना है इनमें से जो हमारे लिए बेस्ट MUTUAL FUND कौन सा रहेगा। मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आपको ऐसे MUTUAL FUND हाउस को सेलेक्ट करना चाहिए जिसका फंड साइज बहुत ज़्यादा हो और साथ ही साथ उसका एक्सपेंस रेशियो ट्रैकिंग एरर भी कम हो। मैं आपको लाइन से बता देता हूँ, अगर मुझे पिक करना हो कि कौन सा बेस्ट INDEX FUND है NIFTY50 के लिए तो मैं क्या पिक करूंगा। तो मैं सबसे पहले एसबीआई और यूटीआई में से कुछ भी सेलेक्ट कर लूंगा, बट यहाँ पे हमको एसबीआई में जो है ओवरऑल एक्सपेंस कम लग रहा है पॉइंट जीरो टू परसेंट का, तो इसलिए मैं पहले प्रेफरेंस में एसबीआई को रख लेता हूँ और दूसरे प्रेफरेंस में यूटीआई को रख लेता हूँ। और जो आपका जो तीसरा प्रेफरेंस होगा नावी NIFTY 50 INDEX FUND. दोस्तों अगर फ्यूचर में ऐसा होता है कि नावी NIFTY 50 INDEX FUND का एक्सपेंस रेशियो सेम रहता है और इसका ट्रैकिंग एरर घट जाता है तो होगा क्या कि जो इसका टोटल एक्सपेंस है वो कम हो जाएगा। उस पर्टिकुलर टाइम में हमारे लिए नावी NIFTY 50 INDEX FUND सबसे अच्छा रहेगा। बट अगर हम अभी की बात करें तो आप यूटीआई या एसबीआई किसी के साथ भी जा सकते हैं। हमने Nippon India Nifty 50 index fund के बारे में पूरी जानकारी ले ली और हमने ये भी देख लिया कौन सा best Nifty 50 index fund रहेगा हमारे लिए। तो अब हम ये देख लेते हैं NIFTY50 इंडेक्स ने ओवर the year किस प्रकार के रिटर्न दिए हैं। तो एक साल में NIFTY50 इंडेक्स ने ट्वेंटी परसेंट के रिटर्न दिए हैं, तीन साल में फिफ्टीन परसेंट के रिटर्न दिए हैं, पाँच साल में फोर्टीन परसेंट के रिटर्न दिए हैं, दस साल में थर्टीन परसेंट के रिटर्न दिए हैं और पंद्रह सालों में फोर्टीन परसेंट के रिटर्न दिए हैं। दोस्तों जो यहाँ पे रिटर्न लिखे हैं ये सी ए जी आर टर्म है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर NIFTY50 इंडेक्स ने पाँच साल में फोर्टीन परसेंट का रिटर्न दिया है, आप फोर्टीन परसेंट के रिटर्न को आप ऐसे समझ सकते हैं कि अगर आपको पाँच साल तक फोर्टीन परसेंट का रिटर्न मिलेगा तो आपके पैसे ऑलमोस्ट डबल हो जाएंगे। NIFTY50 के हिस्टोरिकल रिटर्न को देख के हमको ये पता चलता है कि NIFTY50 ने रेगुलर रूप से फोर्टीन परसेंट का रिटर्न दिया है। इसका मतलब यही हुआ कि NIFTY50 ने हर पाँच सालों में आपका पैसा डबल किया है।
वीडियो के एंड में चलिए हम NIFTY 50 के इंडेक्स के चार्ट को भी देख लेते हैं। मैं आपको दो तीन जगह पॉइंट आउट करके बताऊंगा जहां पे निफ्टी ने अपना बहुत ज़्यादा लो देखा था, पर फिर भी वहां से उसने सिर्फ बाउंस बैक ही किया। यहाँ पे आप देख सकते हैं 2008 में निफ्टी यहाँ पे बहुत अच्छी तरह से गिरा हुआ था, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे फॉल आया था। उसके बाद 2013 या 14 के आसपास भी यहाँ पे थोड़ा फॉल आया था और कोविड में आप जैसे कि जानते हैं 2020 के समय यहाँ पे फॉल आया था। पर हर फॉल के बाद NIFTY 50 ने अच्छे खासे रिटर्न दिए हैं। ओवरऑल NIFTY 50 ने पिछले 30 सालों में रेगुलरली 14% के रिटर्न दिए हैं। तो अगर आपको ये 14% के रिटर्न अच्छे लगते हैं तो आप NIFTY 50 के INDEX Fund में इन्वेस्ट कर सकते हैं। इस वीडियो में हमने NIFTY 50 INDEX Fund के बारे में पूरी जानकारी ली। इसके अलावा एनएसई ने बहुत सारे इंडेक्स बना के रखे हुए हैं, जैसे कि निफ्टी नेक्स्ट 50 हो गया, निफ्टी 100 हो गया, निफ्टी 200 हो गया, निफ्टी बैंक हो गया, IT हो गया, ऑटो हो गया और मेटल हो गया। आपको इनमें से किसी भी इंडेक्स के बारे में डिटेल में जानकारी चाहिए, इनमें कौन से स्टॉक्स आते हैं इनके बारे में जानना है, इंडेक्स से रिलेटेड प्लेलिस्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके भी इन वीडियोस को देख सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपका कोई भी डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में पूछना ना भूलिए।